हेलो बच्चों, नमस्कार। आज शुरू करते हैं डाई इथाइल ईथर। इससे पहले मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी सही होंगे, स्वस्थ होंगे और बहुत ध्यान से बैठ गए होंगे पढ़ने के लिए। और इस वीडियो में आज आपको डाई इथाइल ईथर बनाने के मेथड्स, उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज बताई जाएंगी। और बच्चों, विद्या की ओर से आपको यहाँ पर ये फ्री क्लासेस दी जा रही हैं, आप इसका लाभ उठाइए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो ट्यूशन की फ़ी एफर्ट नहीं कर पाते, नहीं दे पाते हैं, उनकी स्थिति ऐसी नहीं होती है। तो विद्या ने आपके लिए फ्री क्लासेस शुरू करने का मन बनाया था और उसे शुरू कर दिया है, और इसका आप लाभ उठाइए। और मैं विनीत त्यागी आज शुरू करता हूं आपके लिए डाई इथाइल ईथर लेक्चर। तो ध्यान से देखिए आप बोर्ड पर, di ethyl ether, di ethyl ether, di ethyl ether, C two H five O C two H five इसका फॉर्मूला है, C two H five O C two H five. और इसका आई यू पी ए सी नाम है। अगर आपसे पूछता है कोई कि I U P A C name क्या है इसका, तो I U P A C name है इसका ethoxy ethane, ethoxy ethane. Di ethyl ether की सबसे पहले सबसे महत्वपूर्ण जो विधि है वो दो विधि सबसे महत्वपूर्ण है इसकी। और इसमें जो पहली विधि है प्रयोगशाला विधि, इस विधि का एक नाम और भी है। तो पहली विधि है इसमें प्रयोगशाला विधि, लैब मेथड, प्रयोगशाला विधि, लैब मेथड। इस प्रयोगशाला विधि को एक और भी नाम से जाना जाता है जिसका नाम है प्रयोगशाला विधि का अविरत ईथरीकरण विधि, अविरत ईथरीकरण विधि या सतत ईथरीकरण विधि। क्या बोलते हैं इसे? अविरत, बिना रुके, अविरत ईथरीकरण विधि। और एक नाम और क्या है इसका? सतत, कंटिन्यूअस ईथरिफिकेशन मेथड, सतत ईथरीकरण विधि, कंटिन्यूअस ईथरिफिकेशन मेथड, अविरत या सतत ईथरीकरण विधि भी नाम इसके हैं। कंटिन्यूअस ईथरिफिकेशन मेथड, प्रयोगशाला विधि। इसे अब सबसे पहली बात लैब में कैसे बनाया जाता है और बच्चों इसका नाम सतत या ईथ अविरत कंटिन्यूअस क्यों पड़ा, ये आपको बताई जाएंगी बात। सारी बातें आपको ध्यान सुननी होंगी और बहुत ध्यान से आप मन एकाग्र करके यहाँ बैठिए और बहुत ध्यान से आप आज ईथर बनाने के मेथड्स, केमिकल प्रॉपर्टीज सब सीख जाएंगे। तो ईथर को प्रयोगशाला में कैसे बनाया जाता है? अगर हम अल्कोहल लें और अल्कोहल को कंसंट्रेट H two S O four के साथ 140 डिग्री सेल्सियस पर गर्म कर दें तो यहां पर प्रोडक्ट बनेगा डाई इथाइल ईथर। क्या बनेगा प्रोडक्ट यहां पर? Di ethyl ether, di ethyl ether, ये बना डाइथाइल ईथर। अब बात यहां पर यह समझानी थी आपको कि इसे अविरत ईथरीकरण विधि या सतत ईथरीकरण विधि, कंटिन्यूअस ईथरिफिकेशन मेथड क्यों कहा गया। इसके पीछे जो बात है ये है कि यदि हम एक फ्लास्क लेकर, मैं तो समझा देता हूं, एक हमने यहाँ पर फ्लास्क लिया और इसमें हमने क्या काम किया, फ्लास्क में एथेनॉल भर लिया हमने और हमने इसमें मिला दिया क्या, कंसंट्रेट H2SO4, और रिएक्शन शुरू हो गई। रिएक्शन शुरू होने के बाद यहाँ पर जब प्रोडक्ट बनकर आएगा तो यहाँ पर रिसीवर प्रोडक्ट में जब प्रोडक्ट इकट्ठा होगा ईथर, ईथर C two H five O H, sorry, C two H five O, C two H five, ईथर मिल गया आपको, तो ये ईथर बन जाएगा। आपको इसमें बार बार कंसंट्रेट H2SO4 नहीं मिलाना, बार बार नहीं मिलाना, बार बार नहीं मिलाना, क्योंकि कंसंट्रेट H2SO4 की थोड़ी सी मात्रा ही ईथर अल्कोहल की बहुत ज्यादा मात्रा को ईथर में कन्वर्ट कर देती है। तो आपको इसमें कंटिन्यूअस ये रिएक्शन होती रहेगी, बस आपको अल्कोहल में डालते रहेंगे इसमें और ईथर बनता रहेगा। आपको बार बार कंसंट्रेट H2SO4 नहीं मिलाना है, इसलिए इसे ईथरीकरण विधि कहते हैं, सतत कंटिन्यूअस, क्योंकि H2SO4 की थोड़ी सी मात्रा ही ऐसे अल्कोहल की बहुत अधिक मात्रा को ईथर में कन्वर्ट कर देती है। परंतु एक टाइम ऐसा आता है जब आपको H2SO4 को चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि जब बार बार रिएक्शन होती रहेगी तो H2SO4 जो है यहां पर क्या हो जाएगा, डाइल्यूट हो जाएगा, कंसंट्रेट के स्थान पर डाइल्यूट हो जाएगा। इसलिए आपको कुछ टाइम के बाद H2SO4 को चेंज करना पड़ेगा, कुछ टाइम के बाद। तो इसलिए इसे क्या बोलते हैं, सतत ईथरीकरण विधि कहते हैं, कंटिन्यूअस ईथरिफिकेशन मेथड कहते हैं। सेकंड विधि क्या है, फर्स्ट विधि हो गई, सेकंड विधि वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट विधि है बच्चों, और इसे ध्यान से सुनना आप लोग, कितनी इंपोर्टेंट विधि है। सेकंड जो विधि है इसकी ये है विलियम, विलियमसन संश्लेषण विधि, विलियमसन संश्लेषण विधि। ये भी इंपॉर्टेंट थी तो ये भी इंपॉर्टेंट मेथड है इसका, विलियमसन संश्लेषण मेथड। जो इस मेथड से ईथर कैसे बनाया जाता है ध्यान से समझिए। हम इस विधि में लेते हैं sodium ethoxide C two H five O N A, क्या है ये, सोडियम एथॉक्साइड, और इसमें हमें क्या मिलाना है, C two H five B R मिला दीजिए, और यहाँ से एन ए बी आर अलग करिएगा और क्या बनेगा, C two H five O C two H five plus N A B R di एथिल ईथर। समझ में आ गई होगी आप सबको? आप सबको मुझे पूरी उम्मीद है कि आप बहुत ध्यान से इन्हें समझ रहे होंगे, सीख रहे होंगे। और ये जो इसका सेकंड मेथड था ये भी इम्पोर्टेंट है और फर्स्ट भी इम्पोर्टेंट है। और मैं चाहता हूँ आपसे पूछना, आप बताएगा कोई मुझे कि प्रयोगशाला विधि के और दो नाम कौन-कौन से हैं? पहला नाम क्या है? सतत ईथरीकरण विधि, या फिर क्या कह सकते हैं अविरत ईथरीकरण विधि, और इंग्लिश में कंटिन्यूअस ईथरिफिकेशन मेथड। तो उसमें आपने क्या सीखा? आपने सीखा कि एथिल अल्कोहल की बहुत ज्यादा मात्रा को कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर की थोड़ी सी मात्रा ही ईथर में कन्वर्ट कर देती है और अभिक्रिया बिना रुके लगातार कंटिन्यूअस चलती रहती है। इसलिए इसे क्या कहते हैं? अविरत ईथरीकरण विधि, कंटिन्यूअस सतत ईथरीकरण विधि कहते हैं प्रयोगशाला विधि को। और पर याद यह रखना है कि कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर से जब बहुत देर रिएक्शन करते करते हो जाती है तो वह डाइल्यूट हो जाता है, तो समय समय पर उसे चेंज कर दिया जाता है। दूसरी विधि थी विलियमसन संश्लेषण विधि। तो इस विधि में क्या होता है? सोडियम एथॉक्साइड इथाइल ब्रोमाइड के साथ रिएक्शन करता है तो डाई इथाइल ईथर बनाता है। तीसरी विधि इसकी बच्चों, तीसरी विधि में हम यहां पर लेंगे इथाइल ब्रोमाइड के साथ में दो मॉलिक्यूल लेंगे इसके और साथ में लेंगे Ag2O, silver oxide, Ag2O। जब इसे Ag2O को लेंगे तो यहाँ पर ये क्या हटेगा, यहाँ से बोलो टू ए जी बी आर, और यहाँ हमें क्या मिल गया, टू ए जी बी आर हटा यहाँ से, तो यहाँ पर C two H five O C two H five, C two H five O C two H five plus two A G B R, two A G B R. तो यहाँ पर भी हमने तीसरी विधि में डाई इथाइल ईथर बना दिया। अब इसकी विधि नंबर चार, फोर्थ मेथड कौन सा है? फोर्थ मेथड है इसका बच्चों रेड हॉट एलुमिना, लाल तप्त एलुमिना।
रेड हॉट एल्यूमिना। अगर यहाँ पर अल्कोहल के दो मॉलिक्यूल लेकर, इथाइल अल्कोहल के दो मॉलिक्यूल लिए हमने और हमने यहाँ पर मिला दिया A L two O three two fifty degree Celsius पर, तो यहाँ से, यहाँ से वाटर का एक मॉलिक्यूल अलग हटा और प्रोडक्ट बना हमारे पास C two H five O C two H five plus H two O, di ethyl ether. तो ये था इसका फोर्थ मेथड। अल्कोहल के कितने मॉलिक्यूल लिए गए यहाँ पर? टू मॉलिक्यूल, दो अणु अल्कोहल के लिए। और क्या मिलाया? लाल तप्त एल्यूमिना। और क्या बना प्रोडक्ट में? प्रोडक्ट में बना यहाँ पर डाई एथिल ईथर। समझ में आई आपको? नहीं आई? ये चार मेथड ईथर बनाने के। पहला कौन सा था? लैब मेथड, प्रयोगशाला विधि। सबको समझ में आया होगा। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने ये विधि ध्यान से सुनी होगी। पहले मेथड क्या था इसका नाम? कंटिन्यूअस ईथरिफिकेशन मेथड। बहुत बढ़िया। लैब मेथड, लैब में जब ईथर बनाते हैं तो अल्कोहल में क्या मिलाते हैं? कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर। और टेम्परेचर क्या होता है उसका बताइए? 140 डिग्री सेल्सियस। और उसे जब गर्म करते हैं तो क्या बन जाता है? डाई इथाइल ईथर। और डाई इथाइल ईथर का आईयूपीएसी नाम क्या होता है? इथोक्सी इथेन। और डाई इथाइल ईथर के बनाने की इस विधि को बोलते हैं कंटिन्यूअस ईथरिफिकेशन मेथड, क्योंकि कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर की थोड़ी सी मात्रा ही एथिल अल्कोहल की बहुत ज्यादा मात्रा को ईथर में कन्वर्ट कर देती है। परंतु ध्यान रहे, रहिए क्या ध्यान रहे, बोलिए कि कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर को समय समय पर चेंज कर देते हैं, क्योंकि वह बहुत ज्यादा रिएक्शन करने के बाद डाइल्यूट हो जाता है। बहुत बढ़िया, गुड। अब इसके बाद केमिकल प्रॉपर्टी आती है इसकी, डाई इथाइल ईथर की। वो कौन कौन सी केमिकल प्रॉपर्टी है जो बहुत इंपॉर्टेंट है और आपसे बोर्ड एग्जाम में पूछी जाएंगी। देखिएगा, chemical property, CP, chemical property, रासायनिक गुण।
रासायनिक गुण। सीपी केमिकल प्रॉपर्टी बड़ी इंपॉर्टेंट है इसकी। नंबर एक, पहली केमिकल प्रॉपर्टी मैं समझा देता हूं आपको, PCl5 से क्रिया बोर्ड एग्जाम में बार बार पूछी जाती है। PCl5 से क्रिया, तो जब डाई इथाइल ईथर PCl5 से जाता है रिएक्शन करने के लिए, तो देखो मैं आपको थोड़ा समझा देता हूं इसे कैसे करनी है रिएक्शन। यहां पर PCl5 है ना, तो PCl3 यहां लिख दीजिए, Cl यहां लिख दीजिए, एक Cl यहां लिख दीजिए। और अब आप देखिए ये क्या बना, C two H five C L, और ये क्या बना, और ये क्या रहेगा बीच में, POCl3। तो ये समझ गए होंगे आप कैसे बनाया हमने, ठीक है। तो मैं इसे मिटा देता हूं अब। तो हमने क्या बनाया लिया था यहाँ पर, PCl5। तो बताइए क्या बनेगा पहला कंपाउंड, बहुत बढ़िया, क्या बना, C two H five C L plus P O C L three. बना के नहीं बना, समझे। सेकेंड रिएक्शन यहां पर ये याद रखना है, सेकेंड रिएक्शन जो मैं करने जा रहा हूं ये आप H2O से करेंगे, H2O से क्रिया। ये बहुत आसान रिएक्शन है, मैं समझता हूं कि जितने बच्चे भी ये वीडियो देख रहे हैं इसे तुरंत ही कर देंगे, मुझे ऐसी उम्मीद है आपसे। यहाँ पर ये वाटर जब मिलाया तो बताइए यहाँ से क्या बना, करिए कंप्लीट रिएक्शन को, C two H five O H plus C two H five O H. तो दो मॉलिक्यूल बने किसके, अल्कोहल के, C two H five O H के दो मॉलिक्यूल। तीसरी केमिकल प्रॉपर्टी आती है इसकी। तीसरी केमिकल प्रॉपर्टी में हम लेते हैं यहां पर, याद रखना इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी आ गई, बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरी केमिकल प्रॉपर्टी में आप यहां पर लेंगे हाइड्रोआयोडिक एसिड HI से क्रिया। यहां पर आपको ध्यान देना है कि यहां पर ये कोल्ड है और कंसंट्रेट है, ठंडा और सांद्र है। तो जब आप C two H five O H O C two H five ether लेकर इसमें कोल्ड और कंसंट्रेट एच आई मिलाएंगे तो यहाँ पर आपको प्रोडक्ट के रूप में मिलेंगे C two H five I ethyl iodide plus C two H five O H ethyl iodide. ये नाम तो मैं बहुत बार पढ़ लिया आपने, देखता हूँ एथिल आयोडाइड, एथिल आयोडाइड। अगर आप यहीं पर नंबर चार रिएक्शन लिख रहा हूं मैं, बड़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, एच आई से क्रिया करेंगे परंतु होट लेंगे और क्या लेंगे, कंसंट्रेट लेंगे हाइड्रो आयोडिक एसिड, तो रिएक्शन कैसे होगी, बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, समझनी होगी ध्यान से, दोनों में क्या डिफरेंस आएगा। पहले स्टेप में आप क्या करेंगे, C two H five O C two H five लिया, इसमें एच आई मिलाया और यहाँ पर आपने पहला स्टेप सेम वैसा कर दिया जैसे कोल्ड वाला था, तो C two H five I plus C two H five O H, परंतु ये एक्सीज लेना पड़ेगा आपको, अधिक्य में लेना पड़ेगा, आधिक्य एक्सीज। तो आप सेकंड स्टेप में C two H five O H जो अल्कोहल है ये फिर से एच आई से रिएक्ट हो जाता है और वाटर का मॉलिक्यूल अलग करने के बाद ये यहाँ पर बना देता है C two H five I plus water. और जब आप इन दोनों को एक जगह जोड़ेंगे तो कंप्लीट रिएक्शन बनकर आएगी। ऊपर क्या है, सी टू एच फाइव, ये कैंसिल हो जाएगा इससे, C two H five O C two H five H I H I कितने मॉलिक्यूल हुए, दो मॉलिक्यूल। ये कितने बने, two C two H five I के दो मॉलिक्यूल।
प्लस में क्या आया? वाटर। तो याद रखना पेपर में अगर आपको मिल जाए कोल्ड और कंसंट्रेट एच आई हाइड्रोआयोडिक एसिड तो एक स्टेप में हो जाएगी। अगर हॉट और कंसंट्रेट हाइड्रोआयोडिक एसिड मिला तो दो स्टेप में आपको रिएक्शन को पूरी करनी होगी। इसकी जो नेक्स्ट केमिकल प्रॉपर्टी है वो है नंबर पाँच। अगली केमिकल प्रॉपर्टी नंबर पाँच, अगली जो केमिकल प्रॉपर्टी है इसकी, उसे हम बड़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है बच्चों, और ये रेड हॉट एल्यूमिना से होनी है। किससे होनी है? रेड हॉट एल्यूमिना से। पांचवी chemical property red hot alumina से, पांचवी रेड हॉट एल्यूमिना। यहां पर क्या होता है red hot alumina di ethyl ether में से वाटर का एक मॉलिक्यूल अलग निकालता है। जब आप लिख देंगे यहां पर रेड हॉट एल्यूमिना, यहां से H, यहां से H, यहां से O, यहां से H, यहां से O, यहां से H, तो C two H four, C two H four, कितने मॉलिक्यूल बने सी टू एच फोर के? दो मॉलिक्यूल, और ये हो गया इसका वाटर का मॉलिक्यूल अलग, तो क्या बना? एथा, एथीन। तो इस प्रकार से पांच प्रॉपर्टी हुई, और छठी प्रॉपर्टी इसकी जो है वो शुरू होती है, बड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। क्वेश्चन पूछता है बोर्ड एग्जाम कि आप एक रिएक्शन देकर प्रूव कीजिए कि di ethyl ether Lewis base की तरह कार्य करता है, या आप डाई इथाइल ईथर से ऑक्सोनियम लवण कैसे बनाएंगे। तो ये रिएक्शन इसकी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। आप डाई इथाइल ईथर लेंगे, di ethyl ether, di ethyl ether लिया आप लोगों ने, तो डाई इथाइल ईथर में ऑक्सीजन के पास दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं। इन लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन की वजह से ईथर लुईस बेस की तरह कार्य करता है, और हम इक्वेशन देकर ये प्रूफ कर देंगे कि क्यों इसने लुईस बेस की तरह कार्य किया, क्योंकि जब ये बेस है और ये एसिड है, और एसिड जब बेस के पास जाएगा तो हाइड्रोजन ऑक्सीजन के लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन पर जाकर ऑक्सीजन से जुड़ जाएगा और यहाँ पर O के पास H जुड़ गया, नीचे दो रह गए और यहाँ बन गया ऑक्सोनियम सॉल्ट और यहाँ Cl। तो इससे सिद्ध होता है कि ईथर एक लुईस बेस है। या आप ये वाली इक्वेशन भी करा सकते हैं, C two H five O C two H five, सब जानते हैं क्या होता है ऑक्सीजन के पास, बोलिएगा लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं। और ये जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है ये जब किसी एसिड के साथ रिएक्शन होती है तो एसिड का, तो एसिड का जो हाइड्रोजन होता है वह लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन के साथ जुड़ जाता है ऑक्सीजन के पास आकर, और इस प्रकार से फिर से ऑक्सोनियम सॉल्ट बन जाता है। और ये जो ऑक्सोनियम सॉल्ट बना और साथ में आएगा एच एस ओ फोर एक निगेटिव, ये बन गया सॉल्ट, इसे बोलते हैं लवण, ऑक्सोनियम लवण, ऑक्सोनियम लवण। तो जब क्वेश्चन बोर्ड पूछता है कि आप कैसे प्रूव करोगे कि डाई इथाइल ईथर एक डाई इथाइल ईथर एक लुईस बेस है, तो आपको इनमें से कोई सी भी इक्वेशन पेपर में लिख देनी है और लिख देंगे कि यह अम्लों से क्रिया करने के बाद लवण बना रहा है, इसलिए ये लुईस बेस है, क्योंकि ऑक्सीजन के पास क्या है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। और इसकी एक रिएक्शन आ जाती है बच्चों कभी-कभी कि आप हेलोजन से क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन में हम क्लोरीन से ज़्यादा पूछते हैं कि क्लोरीन से डाई इथाइल ईथर की रिएक्शन कीजिए। तो क्लोरीन से सी एल टू से क्रिया कैसे करेगा डाई इथाइल ईथर, ये बात समझने की है, बड़ी काम की बात है। C two H five O, C two H five को इस प्रकार ना लिख के आप ऐसे लिखेंगे जैसे C H three C H two O C H two C H three. अब ये वाला कार्बन अल्फा, ये वाला कार्बन बीटा, ये अल्फा डैश, ये बीटा डैश।
यहां पर जब क्लोरीन इससे रिएक्शन करेगा तो क्लोरीन अल्फा कार्बन के हाइड्रोजन को हटाकर वहां पर स्वयं आ जाएगा। तो ये बन जाएगा पहले स्टेप में C H three C H two C L C S C L O C H two C H three C H two C H three plus H C L. और जब अब दूसरा स्टेप शुरू होगा तो दूसरे स्टेप में क्या होगा, जो ये बना आपके पास क्या बना, C H three C H C L O C H two C H three. अब ये जो अल्फा डैश है यहाँ पर आएगा फिर से क्लोरीन, सी एल टू लिख सकते हो आप इसे, एक सी एल यहाँ से इस एच को हटा देगा और यहाँ पर अब एच हटते ही ये बन जाएगा C H three C H two C L O C H C L और यहाँ पर जाएगा फिर से सी एच थ्री। तो यहाँ पर बना alpha alpha dash di chloro diethyl ether, alpha और ये अल्फा डैश दो हैं डाई क्लोरो डाईथाइल ईथर। तो क्लोरीन की जो केमिकल प्रॉपर्टीज थी, सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी केमिकल क्लोरीन की, ये आपने अभी अभी देखी। तो अब इसके बाद क्लोरीन की जो आगे पूछते हैं वे, उसमें पूछ सकते हैं आपसे कभी-कभी कि chlorine di ethyl ether, di ethyl ether के कुछ यूज पूछ सकते हैं आपसे, यूज कहाँ कहाँ होते हैं डाई इथाइल ईथर के। तो आप जान सकते हो डाई इथाइल ईथर का यूज कहाँ हुआ, बताइए, अल्कोहल बनाने में, बहुत बढ़िया। दूसरा डाई बनाने में इसका यूज होते हैं, डाई बनती है अल्कोहल ईथर से, डाई इथाइल ईथर से क्या बनती है, डाई, और क्या बनती है, अल्कोहल बनते हैं, और भी बहुत सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड इससे बनाए जाते हैं। यहां पर एक क्वेश्चन पूछ सकता है बोर्ड, और आगे पूछा, पीछे पूछा जा चुका है, और आगे पूछ सकता है कि, अ, di ethyl ether, di ethyl ether जो है ये लुईस बेस की तरह व्यवहार क्यों करता है। तो ये मैंने आपको बता दिया क्यों करता है, क्योंकि डाई इथाइल ईथर के पास क्या होते हैं, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। किसके पास, डाई इथाइल ईथर में जो ऑक्सीजन एटम है इसके पास क्या है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, और इसकी वजह से यह अम्लों के साथ रिएक्शन कर लेते हैं और रिएक्शन करके लवण बनाते हैं, सोल्ट बनाते हैं। इसलिए क्या बोलते हैं इसे? लुईस बेस कहते हैं। तो di ethyl ether Lewis base की तरह भी कार्य करता है। और बच्चों, एक क्वेश्चन मैंने बताया था आपको कि डाई इथाइल ईथर जो है, इसे प्रयोगशाला विधि जो है इसकी, उसे कंटिन्यूअस ईथरिफिकेशन मेथड क्यों कहते हैं? तो जरा मैं पूछ लेता हूं, जो पढ़ाया है आप में से कितनों को ध्यान है, बताइए कि डाई इथाइल ईथर की प्रयोगशाला विधि को कंटिन्यूअस ईथरिफिकेशन मेथड क्यों कहते हैं? हाँ, बहुत बढ़िया। इसका कंटिन्यूअस, सतत या अविरत नाम इसलिए रखा गया, सही बताया आपने, क्योंकि यह एथिल अल्कोहल की बहुत अधिक मात्रा को, बहुत सारी क्वांटिटी को कहा ईथर में परिवर्तित कर देता है, इसलिए इसे क्या बोलते हैं? सतत ईथरीकरण विधि भी कहते हैं। तो ये अल्कोहल के जो केमिकल प्रॉपर्टी, जो आने के मेथड और जो आपने इसके यूज देखे, ये सारे ही बोर्ड एग्जाम में अलग-अलग वर्षों में पूछे जा चुके हैं और आगे भी इन फ्यूचर इनमें से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आप लोगों ने उम्मीद करता हूं कि बहुत ध्यान से इसे पढ़ा, सुना और इसी के साथ यहाँ पर ये टॉपिक पूरा हो जाता है। और बच्चों, यहाँ पर टॉपिक पूरा हो जाता है और अब नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। फिनोल आपको पढ़ाया जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और दो हज़ार दो, दो हज़ार दो से लेकर 2022 तक, 23 तक लगातार बोर्ड एग्जाम में इसमें क्वेश्चन पूछे जाते रहे हैं और आगे भी इन फ्यूचर इसमें से जरूर क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे। उम्मीद करता हूं कि आज आपको पढ़ाया गया लेक्चर समझ में आया होगा। इसी के साथ हैप्पी लर्निंग, और अब मैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलता हूं। Thank you.